तो कैसे हो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कंपेयर करने वाले हैं iPhone 12 mini को iPhone 13 mini से और देखेंगे कि आपको इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे इन दोनों की बिल्ड क्वालिटी की और डिजाइन के बारे में। इसके बाद करेंगे इन दोनों का performance test. In the end में हम बात करेंगे कि आपको इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन चूज करना चाहिए और अगर आपके पास 12 मिनी पहले से है तो क्या 13 मिनी में अपग्रेड करना चाहिए कि नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों के डिज़ाइन की और बिल्ड क्वालिटी की। अगर डिज़ाइन की बात करूं तो दोनों में ही आपको बहुत ही कम डिफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पे आप अगर इन दोनों को ही पीछे से देखोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ इन दोनों के कैमरा मॉड्यूल में जो डिफरेंस देखने को मिलेगा वो ही एक डिफरेंस है इन दोनों के डिजाइन में। iPhone 13 mini में आपको डायगोनल लेंसेज देखने को मिल जाते हैं और iPhone 12 mini में आपको एक लाइन बनी हुई देखने को मिल जाती है लेंसेज की। वहीं अगर इन दोनों के फ्रंट की बात करें तो आपको नॉच का हल्का सा फर्क देखने को मिलेगा दोनों में ही, और कोई भी डिजाइन में फर्क नहीं है। बात करूंगा इन दोनों के बिल्ड की तो दोनों ही 7000 सीरीज के एल्यूमिनियम के साथ बने हुए हैं। फ्रंट में आपको सेरामिक शील्ड देखने को मिल जाती है, बैक में आपको गोरिल्ला ग्लास देखने को मिल जाता है। दोनों की अगर लुक की बात करें तो ऑलमोस्ट दोनों एक से ही दिखते हैं। और अगर बात करें डायमेंशंस की तो यहाँ पे आपको दोनों की ही हाइट 5.18 इंचेस, विड्थ आपको 2.53 इंचेस देखने को मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे आपको इन दोनों के वेट में डिफरेंस देखने को मिल जाता है। iPhone 12 mini 133 ग्राम्स का है और वहीं iPhone 13 mini 140 ग्राम्स का है। तो यहाँ पे आपको वेट का हल्का सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है दोनों में ही। प्लस आपको इन दोनों की ही थिकनेस में डिफरेंस देखने को मिलेगा। जहां iPhone 12 mini 7.4 mm का है, वहीं iPhone 13 mini 7.65 mm का है, यानी कि 0.25 mm का डिफरेंस देखने को मिलेगा इन दोनों की ही विड्थ में। और अगर कुछ और सिमिलर फीचर्स की बात करूं तो ये दोनों ही IP68 water resistant हैं, जो कि up to 6 metre for 30 minutes तक सर्वाइव कर सकते हैं पानी के अंदर। अब बढ़ते हैं इन दोनों की Display की तरफ तो दोनों में ही आपको सेरामिक शील्ड वाला Display देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा टफर Display है। यहाँ पे आपको 5.4 इंच का सुपर रेटिना XDR Display देखने को मिल जाता है, जो कि एक OLED HDR Display है। इन दोनों का ही रेजोल्यूशन 2340 बाय 1080 का है, जिसमें 476 पिक्सल पर इंचेस देखने को मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको इन दोनों की ब्राइटनेस में एक छोटा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अगर आप नॉर्मली iPhone 12 को बाहर यूज करते हो तो आपको ये मैक्स ब्राइटनेस 625 निट्स तक देता है, और अगर 13 मिनी यूज करते हो तो ये आपको 800 निट्स तक देता है। यानी कि अगर आप आउटडोर फोन दोनों यूज करते हो तो iPhone 13 mini ज्यादा ब्राइटर है as compare to iPhone 12 mini. लेकिन अगर आप दोनों में ही HDR content देखते हो, फोटोज वीडियोस अगर HDR content देख रहे हो दोनों ही फोन्स में, तो दोनों में ही पीक ब्राइटनेस 1200 निट्स तक चली जाती है। तो यहाँ पे कोई भी इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। लेकिन नॉर्मल फोन यूज करते हो आउटडोर में तो हाँ, there is a difference. इन दोनों के ही Display में आपको एक बहुत बड़ा आइडेंटिकल डिफरेंस देखने को मिल जाता है, जो कि है इन दोनों का नॉच। नॉच अब 20% कम हो चुका है as compare to iPhone 12 mini. तो यहाँ पे आपको iPhone 13 mini में 20% कम नॉच देखने को मिलता है। जब इन दोनों ही फोन्स को आप साइड बाय साइड पकड़ोगे तो क्योंकि iPhone 12 mini में भी सेम वही वाला नॉच है जो कि iPhone 12 Pro Max में है, तो वो सच में बहुत ज़्यादा भद्दा सा दिखता है। वहीं अगर 13 मिनी के नॉच की बात करूं तो वो इसके साइज के हिसाब से ठीक सा दिखता है और इतना ज़्यादा बॉदर नहीं करता जितना 12 मिनी में करता है। तो ये एक डिफरेंस हो जाता है इन दोनों ही फोन्स में। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं, अगर आप अपने फोन का या फिर अपने पेरेंट्स के फोन का passcode भूल चुके हो और उस फोन को अनलॉक करना चाहते हो तो इस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप उसको इजीली कर सकते हो। इसका नाम है Dr.Fone बाय वंडरशेयर। इसका प्रोसेस काफी ज्यादा ईजी है। सिंपली इसको अपने लैपटॉप या फिर मैक में इंस्टॉल कर लो। जैसे ही सॉफ्टवेयर को आप ओपन करोगे आपके सामने कई ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें से आपको सिलेक्ट करना है अनलॉक iOS स्क्रीन। जैसे ही इस पर सिलेक्ट करोगे यहाँ पे आपको DFU mode में डालने का ऑप्शन आ जाएगा। जो भी आपका फोन का मॉडल है उसको सिलेक्ट कर लो। यहाँ पे पूरी प्रोसेस आपको दिखा देगा। वो स्टेप्स फॉलो करके आप अपने फोन को इजीली DFU mode में डाल सकते हो। जैसे ही आपका फोन DFU mode में जाएगा ये सॉफ्टवेयर उस फोन को इजीली डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ से जाके आपको सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करते हो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर फर्मवेयर डाउनलोड होने लगेगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद ये सॉफ्टवेयर को वेरीफाई करेगा। इसके बाद अनलॉक पे क्लिक करो और यहाँ पे आपको छह बार जीरो लिखना है और इसके बाद सिंपली एंटर कर देना है। अब आप देखोगे कि आपका फोन फैक्ट्री रीसेट हो चुका है। यहाँ से अब आप अपने फोन को फिर से रीसेट कर सकते हो। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके सॉफ्टवेयर को इजीली डाउनलोड कर सकते हो। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो कि है Processor. और iPhone 12 mini में आपको A14 bionic chip देखने को मिलती है, वहीं iPhone 13 mini में A15 bionic chip देखने को मिल जाती है, जो कि अगर मेरी मानो तो इतना कुछ भी डिफरेंस नहीं है इन दोनों में ही। बहुत ही ज्यादा माइनर सा डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है, वो भी शायद मेरी जो टेस्टिंग थी वो एग्जैक्ट सेम थी, इन दोनों में ही कोई भी डिफरेंस नहीं था। अगर बात करूं इनके कोर्स की तो दोनों में ही आपको six core CPU, four core GPU और 16 कोर न्यूरल इंजन देखने को मिल जाता है। सिर्फ यहाँ पे चिप थोड़ी सी एडवांस है A14 से A15 में, थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी और टेस्टिंग दिखा देता हूँ। हालांकि ये iPhone 12 वर्सेस 13 की टेस्टिंग है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सेम फाइल मैंने इन दोनों में ही डाली हुई थी और मैंने जब इन दोनों को एक साथ रेंडर किया तो यहाँ पे एक सेकंड से भी कम का डिफरेंस आया। ऑलमोस्ट दोनों ने रेंडरिंग साथ में खत्म की, जो कि मेरे हिसाब से कोई भी बड़ी बात नहीं है। मेरे हिसाब से अगर आप देखो तो दोनों ही सेम है। अब अगर Processor की बात हो ही रही है तो अब बात कर लेते हैं Gaming की, because gaming बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको दोनों में ही बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे आपको एक डिफरेंस दोनों में देखने को मिल जाता है। iPhone 13 mini में छोटा नॉच देखने को मिलता है as compare to iPhone 12 mini। तो मेरे हिसाब से ये एक हल्का सा अपग्रेड बोला जा सकता है, लेकिन ये किसी भी यूज का नहीं है। Gaming भी करते हो तो आपको कुछ ऐसा बड़ा डिफरेंस समझ में नहीं आएगा, हल्का सा विजन ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन वो भी इतना कोई बड़ी बात नहीं है मेरे हिसाब से। और अगर परफॉर्मेंस की बात करूँ तो दोनों में ही आपको सेम परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है, दोनों में ही आपको कोई लैग देखने को नहीं मिलता है। जैसा कि मैं पहले से ही बोलता आ रहा हूँ कि अगर आप किसी और पुराने आईफोन में भी अगर Gaming करते हो तो वो भी बहुत कमाल के परफॉर्मेंस देता है। तो ये तो A14 और A15 bionic chip है, दोनों ही दी बेस्ट हैं, कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों में। तो अब क्योंकि Gaming की बात हो ही रही है तो अब बात कर लेते हैं कि आप इन दोनों में कितनी देर तक गेम खेल सकते हो। तो देखो iPhone 12 mini का जो बैटरी बैकअप है ये बहुत ही ज़्यादा बेकार सा है। यहाँ पे आपको बहुत ही कम बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। अगर वीडियो प्लेबैक की बात करूं, अगर आप स्ट्रीमिंग कर रहे हो वीडियो प्लेबैक की बात करूं तो 10 आवर्स का प्लेबैक आपको एप्पल कह रहा है कि इतना मिलेगा, लेकिन अगर एक्चुअल बात करूं तो ये करीब 8 घंटे के आसपास देखने को मिलेगा। और अगर गेमिंग की बात करूं तो आपको गेमिंग शायद ही डेढ़ घंटा या दो घंटा खेलने को मिले, क्योंकि बैटरी बहुत ज़्यादा लो हो जाएगी तो ऑब्वियसली इसका कोई मतलब नहीं निकलता। एंड iPhone 13 में हमने देखा था कि एक घंटे में 25% गिरी थी बैटरी, लेकिन इसकी मेरे हिसाब से एक से डेढ़ घंटे में करीब 50 से 60% गिर जानी चाहिए बैटरी। तो 12 मिनी बैटरी के मामले में एकदम वर्स्ट है, लेकिन यहाँ पे आपको 13 मिनी में बड़ा अपग्रेड देखने को मिल जाता है बैटरी का, आपको काफी बेहतरीन बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। अगर गेम के टर्म से बताऊं तो आपको एक घंटा ज्यादा गेम खेलने को मिल सकता है iPhone 13 mini में। और iPhone 13 mini क्योंकि मैं डेली ड्राइवर में यूज कर रहा हूं तो मैं देख सकता हूं और मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि ये आपको पूरे दिन का एक हेल्दी बैटरी बैकअप प्रोवाइड करेगा। यानी कि अगर आप बहुत ज्यादा हैवी टास्क नहीं करते हो तो ये एक पूरे दिन का बैटरी बैकअप दे सकता है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है 13 मिनी का। तो अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो कि है कैमरा। और दोस्तों कैमरा एक ऐसा पॉइंट है जो कि मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर सकता, उसके लिए एक बड़े वीडियो की जरूरत पड़ेगी जो कि मैंने सेपरेटली बनाई हुई है। मैंने iPhone 12 वर्सेस 13 के कैमरा कंपैरिजन किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे आपको iPhone 12 में जो कैमरा देखने को मिलता है सेम iPhone 12 mini में देखने को मिलता है, वही iPhone 13 में जो कैमरा देखने को मिलता है वही आपको iPhone 13 mini में देखने को मिलता है। तो इसलिए वहां पे जाके आप इन दोनों का ही इन डेप्थ कैमरा कंपैरिजन देख सकते हो। वहां पे मैंने आपको ऑलमोस्ट सारे ही मोड्स इसमें कंपेयर करके दिखाए हैं कि क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है इन दोनों में। फिलहाल अगर बात करूं कि iPhone 13 mini में आपको ज्यादा क्या देखने को मिलेगा, फोटोग्राफिक स्टाइल्स देखने को मिल जाता है कि बहुत ही बड़ा अपग्रेड है। अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो और इन सिनेमैटिक स्टाइल्स में अगर आप फोटो खींचते हो तो आपके फोटोज की जो क्वालिटी है वो अनदर लेवल पहुंच जाती है। तो बेसिकली इससे होता ये है कि आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फोटोज खींच सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप बहुत ज्यादा लाइट में फोटो खींच रहे हो तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, डिफरेंट मोड में से सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन सा परफेक्ट बैठ रहा है उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग। तो मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा अपग्रेड हो जाता है। और इसी के साथ आपको एक और बड़ा अपग्रेड देखने को मिल जाता है 13 मिनी में, वो है सिनेमैटिक मोड। ये जो फीचर है बहुत ही ज्यादा पॉपुलर फीचर हो चुका है आज की डेट में। बेसिकली ये जो सिनेमैटिक मोड है ये पोर्ट्रेट मोड है वीडियोस के लिए, आप ऐसे समझ सकते हो। और आप किसी भी ऑब्जेक्ट का फोकस चेंज कर सकते हो रियल टाइम में, या फिर वीडियो शूट होने के बाद भी इसको चेंज कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। लेकिन अगर दोनों को ही कंपेयर करें तो आपको बाकी मोड्स में इतना कोई बड़ा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा इन दोनों ही फोन्स में। इसी के साथ अगर फोटोग्राफी की बात हो रही है तो यहाँ पे आपको सेंसर शिफ्ट की टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है iPhone 13 mini के कैमराज में, जिसकी वजह से आपको जो फोटोज मिलेंगी वो बहुत ही कमाल की देखने को मिलेंगी। वहीं एक और डिफरेंस देखने को मिल जाता है, दोनों में ही एच डी आर फोर के आप शूट कर सकते हो, लेकिन iPhone 12 mini में आप 30 फ्रेम्स पर सेकंड तक शूट कर सकते हो 4K में। वहीं iPhone 13 mini में 4K at 60 frames पर सेकंड में एच डी आर शूट कर सकते हो। देखो दोनों ही कैमराज 4K 60 frames पर सेकंड में शूट कर सकते हैं, लेकिन अगर एच डी आर की बात करूं तो iPhone 12 mini लिमिटेड है 30 फ्रेम्स पर सेकंड तक, और वहीं iPhone 13 mini आपको 4K at 60 frames per second में HDR shoot करने की कैपेबिलिटी देता है। iPhone 12 mini में स्मार्ट HDR 3 की टेक्नोलॉजी है और iPhone 13 mini में स्मार्ट HDR 4 की टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर बात करें कुछ और एलिमेंट्स का तो आपको iPhone 13 mini में ड्यूअल ई सिम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वहीं iPhone 12 mini में आपको एक सिम फिजिकल और एक सिम ई सिम लगाने का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो फिजिकल सिम ज्यादा बेटर है, क्योंकि फिजिकल सिम को ई सिम में कन्वर्ट करवाना या फिर ई सिम से किसी दूसरे ई सिम में कन्वर्ट करवाना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। आपको ऑफिस जाना पड़ता है, जियो ऑफिस या फिर एयरटेल ऑफिस, तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा हो जाता है मेरे हिसाब से। दोस्तों ये तो था इन दोनों का कंपैरिजन, लेकिन अब मैं कुछ ऐसे की एलिमेंट्स की बात करने वाला हूं जो कि इन दोनों को ही डिसीजन मेकिंग में आपको काफी ज्यादा मदद करेंगे कि आपको कौन सा फोन लेना चाहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों की प्राइस की। दोस्तों iPhone 13 mini का प्राइस सेवेंटी थाउजेंड रुपीज है, जिसको अगर आप H D F C card से डिस्काउंट वगैरह काट के अगर देखते हो तो ये करीब सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज के आसपास देखने को मिलता है। वहीं अगर 12 मिनी की बात करें तो ये करीब फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज के आसपास आपको देखने को मिलता है। तो अगर इन दोनों के ही प्राइस डिफरेंस की बात करूं तो यहाँ पे आपको टेन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिलता है। हाँ, दिवाली वगैरह की सेल में आपको काफी कम प्राइस में देखने को मिलता था ये, लेकिन जैसे ये सेल वगैरह कंप्लीट होगी ये आपको वापस इसी प्राइस पे देखने को मिल सकता है। तो अगर देखा जाए तो इन दोनों में टेन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस है। अब यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज के डिफरेंस में आपको ना सिर्फ 12 मिनी से 13 मिनी अपग्रेड देखने को मिल रहा है, बल्कि यहाँ पे आपको स्टोरेज का भी काफी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है, क्योंकि iPhone 12 mini का जो बेस स्टोरेज है वो सिक्सटी फोर जीबी है, वहीं iPhone 13 mini का जो बेस स्टोरेज है वो वन ट्वेंटी एट जीबी है। इसके साथ आपको 12 मिनी में छह कलर्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें एक एक्स्ट्रा जो पर्पल कलर देखने को मिलता है वो अभी 13 मिनी में आपको देखने को नहीं मिलेगा। 12 मिनी में आपको बड़ा नॉच देखने को मिलता है एज कंपेयर टू 13 मिनी, जिसका नॉच जो है वो 20% छोटा हो चुका है। साथ ही अगर देखा जाए तो बैटरी बैकअप का भी बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। iPhone 13 mini में काफी अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। और अगर कैमरा की बात करूं तो सेंसर शिफ्ट की टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, सिनेमैटिक मोड देखने को मिल जाता है, फोटोग्राफिक स्टाइल्स देखने को मिल जाते हैं। तो अगर देखा जाए तो जितने भी लोग छोटा फोन यूज करते हैं उनके लिए काफी अच्छा अपग्रेड हो सकता है ये फोन। तो दोस्तों ये तो थे इनके डिफरेंसेस। बात कर लेते हैं आपको इन दोनों में से कौन सा फोन लेना चाहिए। देखो सबसे पहला एलिमेंट आता है इन दोनों का प्राइस। अगर ये आपको अभी फोर्टी थाउजेंड के आसपास देखने को मिल रहा है तो 12 मिनी आप आंख बंद करके ले सकते हो, लेकिन अगर कंपेयर करें इन दोनों के फीचर्स वाइज तो मेरे हिसाब से iPhone 12 mini जो है उसमें आपको बैटरी बैकअप बहुत ही ज्यादा कम देखने को मिलता है। बैटरी एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी वजह से मैं आपको बोलूंगा कि आपको iPhone 13 mini की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसमें थोड़ा भी अगर हैवी टास्क करते हो तो 12 मिनी की बैटरी आपका साथ देना छोड़ सकती है। और एटलीस्ट आप अगर फोन ले रहे हो कोई पचास साठ सत्तर हजार रुपए का, तो एटलीस्ट वो आपको एक दिन तक तो साथ देना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आप एक फोटोग्राफर हो तो आपका काम iPhone 12 mini में भी चल सकता है, लेकिन 13 मिनी में आपको फोटोग्राफिक स्टाइल्स देखने को मिल जाता है, four K H D R sixty frames per second में शूट कर सकते हो, साथ ही सिनेमैटिक मोड देखने को मिल जाता है। इसके साथ अगर ओवरऑल सेंसर की बात करूं तो काफी बड़ा सेंसर देखने को मिल जाता है अगर 12 मिनी से कंपेयर करें तो। तो मेरे हिसाब से हाँ, iPhone 13 mini का जो कैमरा है वो दी बेस्ट कैमरा है अगर 12 सीरीज से भी कंपेयर करते हो तो। तो हाँ, अगर दोनों में से कोई लेने का सोच रहे हो तो 13 मिनी मैं प्रेफर करूंगा। iPhone 12 mini आप तब ले सकते हो जब आपको वो 40,000 रुपीज़ के आसपास देखने को मिलता है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको iPhone 12 mini लेना चाहिए। लेकिन अगर आप मुझसे बोलोगे कि 56,000 या 55,000 के आसपास अगर 12 mini लेने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से 13 mini ज़्यादा वर्थ करता है। और अगर आपके पास iPhone 12 mini पहले से और 13 mini में अपग्रेड करने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से मत जाना, क्योंकि नेक्स्ट ईयर आपको iPhone 14 mini देखने को मिलेगा, वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो सकता है अपग्रेड के मामले में। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आपको जब भी फ़ोन अपग्रेड करना चाहिए वो एटलीस्ट एक साल रुक के करना चाहिए, यानी कि अगर आपके पास 11 है तो 12 रुक के 13 लेना चाहिए, एक साल का तो एटलीस्ट गैप होना चाहिए बीच में। और अगर गेमिंग वगैरह करते हो तो मेरे हिसाब से 13 mini ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ पे ऑब्वियसली आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है। तो अगर ओवरऑल आप इन दोनों में से कोई चूज़ करने को बोलोगे तो मैं 13 mini चूज़ करूंगा, क्योंकि वहाँ पे आपको ज़्यादा ब्राइटर Display देखने को मिल रहा है, स्मॉलर नॉच देखने को मिल रहा है, बेटर कैमराज देखने को मिल रहे हैं, बेटर बैटरी देखने को मिल रही है। तो मेरे हिसाब से 13 mini ज़्यादा बेटर है 12 mini लेने से। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। I hope ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो please that like button, channel subscribe करो, हिट the bell icon ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।